बिट्टु का उठा, इसका स्कूल का टाइम हो रहा है, दिन भर सोया रहता है, उठा इसको मेरी सुनता कहा है वो, आप ही उठा दो हाँ हाँ, सब काम मैं ही करूँ इस घर में ऐसा क्या काम कर दिया, सुबह से बैठे तो हो बिट्टु, बिट्टु उठ, स्कूल नहीं जाना है, उठ, रोज रोज इसकूल जाने का मन नहीं करता है आज स्कूल नहीं जाता हूँ, छोड़ो हाँ हाँ, तू तो रोज रोज जाता है, रोज रोज है, हफते में दो दिन स्कूल जाता है कभी कुछ बहाना, कभी कुछ बहाना, जल्दी तयार हो, इस्कूल जा, जा इस्कूल जा, जा, इस्कूल, क्या बहाना बनाऊं, क्या बहाना बनाऊं, हाँ, मेरे सर में बहुत त्याज दर्द हो रहा है, जैसे ही, इस्कूल जाने का टाइम होता है, मुझे कुछ ना कुछ हो जाता है, यही तो परेशानी है मेरे साथ, क्या करूँ, मेरा तो भाग यही खराब है, मैं सोचता हूँ रोज स्कूल जाओंगा, इतनी पढ़ाई करूँगा, इतनी पढ़ाई करूँगा, दुनिया में आज तक किसी ने इतनी पढ़ाई नहीं की होगी, पर क्या करूँ इस स सरदर्द का सोजाता हूं क्या पता सरदर्द ठीक हो जाए और हाँ स्कूल की छुट्टी का टाइम होगा तो मुझे उठा देना मुझे बाहर खेलने भी जाना है पागल समझता है मैं पागल हूँ बेटा इस्कूल नहीं जाना है तो घर में पढ़ाई कर चल पढ़ाई कर रुख अभी मैं डंडा लेके आता हूँ आज मैं तुझे डंडे से मार मार के पढ़ाऊंगा मैं हूँ यमराज यमराज बिना दरवाजा खोले अंदर कैसे आ गई मैं इस पूरे भ्रह्माण्द में कहीं भी आ जा सकता हूँ मुझे कोई दरवाजा रोक नहीं सकता, मूर्ख मनुश, मनुश, मैं तो यहां अकेला हूँ, कहां है मनुश, अबै मूर्ख, मैं हूँ यम्राज, मैं तेरी जान लेने आया हूँ, जान, मेरी जान लेने आया हूँ, तो बगल के घर में जाओ, वहां रहती है मेरी जान, उसका नाम है काजल, बहुत जाओ लिजाओ पागल है क्या तू मैं हूँ यम्राज समझ में नहीं आता यम्राज हो तो क्या करूँ तालीब जाओ बजा देता हूँ ये लो आ देखो देखो यम्राज आया है यम्राज अरे मोर्क तू डर क्यों नहीं रहा है मैं तुझे मारने आया हूँ मारो सब मारो कभ पड़ाई कर बोला, नौटंकी कर रहा है, देखो, यमराज अंकल आए है, कहा है यमराज, ये सामने खड़े है, मैं उनको दिखाई नहीं दूँगा, मैं सिर्फ उनको दिखाई देता हूँ, जो मरने वाला होता है, क्यों कि मैं हूँ यमराज, हाहा, क्या हुआ, यमराज अं बिट्टू के पापा, मेरे बिट्टू को बचा लो! चुप! ये हमको बेकूफ बना रहा है! अब तेरा बाप तुझे मारेगा! यही बहाना है तेरी मौत का! यही लिखा है तेरी किस्मत में! मैंने तुझे बोला पड़ाई कर! यमराज है! ये है! वो है! रुक! मैं तुझे बताता हूँ! अरे पापा! नहीं! मुझे मत मारो! यही अमराज अंकल की चाल है! अगर आप मुझे मारोगे! मैं मर जाओंगा! मेरे बेटे क्या हुआ? क्या हुआ मेरे बेटे को? ए बिट्टू! बिट्टू! उठ उठ! पड़ाई ना करने के बहने बना रहा है! उठ बेटा उठ! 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 तुझे कुछ नहीं हुआ! उठ! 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 क्यो मारा मेरे बिट्टू को? खाले क्या हो? डॉक्तर को बुलाओ! मेरा बिट्टू! मेरा बिट्टू! अरे! मम्मी! मैं यहाँ हूँ! तू मर चुका है! तू अब कितना भी बोल! उनको सुनाई नहीं देगा! नाहीं तू उनको दिखाई देगा! तू बिट्टू की आत्मा है! वो देख! तेरा म्रत शरीर पड़ा है! अरे! डोक्टर आगई! क्या हुआ? देखो! क्या हुआ इसको! डोक्टर देखो! मेरे बिट्टो क्या हुआ? देखो! हहाँ देखता हूँ! यह तो मर गया है! बित्टू! मेरा बित्टू! मेरे बिट्टू को क्या हुआ मेरे बिट्टू को क्या हुआ मेरा बिट्टू उठ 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 मुझे छोड़ दो देखो मम्मी पापा रो रहे हैं तू मर चुका है जो एक बार मर गया वो फिर जिन्दा नहीं हो सकता बहुत परेशान करता था लोगों को मैं तुझे नर्क लोग छोड़ के आता हूँ मैं तो अभी छोटा बच्चा हूँ मुझे क्यों मारा क्यों कि तू हर किसी को परेशान करता है आज के बाद मैं अच्छा बच्चा बन कर दिखाऊंगा मैं किसी को परिशान नहीं करूँगा मम्मी पापा जो कहेंगे मैं वो करूँगा बहुत पढ़ाई करूँगा मुझे छोड़ दो मुझे छोड़ दो मुझे छोड़ दो मैं मरना नहीं चाहता हूँ मुझे छोड़ दो मुझे छोड़ दो मुझे छोड़ दो, छोड़ दो, अरे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, पागल हो गया है क्या, मैं जिन्दा हूँ, मैं सपना देख रहा था, मैं जिन्दा हूँ, मैं जिन्दा हूँ, एक तो आधे दिन तक सोया रहता है, उपर से पागलू जैसी हरकत कर रहा है, नहीं पित और हाँ मेरी स्कूल की किताबे निकाल कर विस्तर में रख देना मैं आज रात भर बढ़ाई करूंगा आज बिट्टु इतना अच्छा कैसे हो गया कि अज़िए कि अज़िए